दोस्तों कि आप जानते हैं एक ऐसा गाउ है जहां पर लोग जमीन के अंदर रहते हैं और कि आपको पता है कि डॉमिनोस पर 10 लाग रुपे का फाइन भारत में क्यों लगा था और भारतीय रेलवे फिल्मों में यूज होने वाली अपनी टेंस के लिए कितने पैसे चार्ज क इमेज है सन की सन का सरफेस को इस तरह का दिखता है आपको आप इमेज देख रहे हैं इस तरह का सन का सरफेस दिखता है यह कैप्चरड हुई है एक टेलिस्कोप से हाउली में हाउली में इस इमेज को लिया गया है विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकाले कांग्रेश पुस्तकाले लंदन में है वर्ड्स लाज़ेस्ट लाइब्रेडी यह आप फूल देख रहे हैं कि हमाले में खिला नाग पुस्प है जो गी बरसों बाद दिखाई देता है यह पुश्प शेशना की तरह दिखता है जो करीब 36 सालों में एक बार ही देखा जा सकता है क्या आपने देखा है कभी इस तरह का फूल देखा होगा तो कमेंट बॉक्स में सुरूर बताएगा और मिलिए लेडी गागा से जी हम दोस्तों लेडी गागा 2010 में MTV Video Music Award में इनोंने Real Meat की ड्रेस पहनी थी यह जो आप ड्रेस देख रहे हैं यह meat की बनी हुई है Real Meat की ड्रेस देख पहनी थी और यह जो आप सकिन देख रहे हैं यह ऐसी होती है डैनोसूर की सकिन यह जो आप फॉलिस्ट डैनोसूर सकिन कुछ इस तरह की दिखते है जो आप देख रहे हैं इस तरह की दिखती है डाइनोसवर की स्कीन फैक्ट नमबर फोर फिल्मों में शूटिंग के लिए भारतीय रेलवे 4.75 लाक रुपय प्रती दिन का चार्ज करती है यानि कि तक करीबन 4.75 लाक रुपए प्रती दिन का चार्ज करती है इंडियन रेलवे for फिल्म शूटिंग फैक्ट नमबर 3 दुरियों के सबसे उंचे रेल रूटों में एक है अरजिनिटी का सालता रेनमार्क जहां से ट्रेन बादलों को चीरते हुए आगे बढ़ती है और 1920 में निर्मार्ण हुआ यह रेल लाइन समूदर तल से 4000 मिटर की उंचाय पर स्थित है जहां से गुजने वाली ट्रेन को ट्रेन डू दे क्लाउट्स भी कहा जाता है और क्या आप जानते कि भारत में डॉमिनॉस पर 10 लाग रुपए का फाइन क्यूं लगा था तो चंडीगर्क में एक डॉमिनॉस रेसटूरेंट को अपने तो कस्टमर से 14 रुपए के लिए चारज कर ली ते इस पर चंडीगर स्टेट ग्राहक कमेशन ने उस डॉमिनॉस रेस्टूरेंट को ग्राहक को चौदर रुपए बापस करनने को कहा था तो इसका जबाब कोई नहीं आया फिर इस पर एक्शन लिया गया और तो इस डॉमिनोज रेस्टूरेंट पर 9,80,000 उपर जुर्माना लगाया गया एक कैरी बैक के लिए इतना जुर्माना डॉमिनोज को देना पड़ा था फैक्त नमबर वन और तो एक शिटी जिसका नम है ऑपाल सिटी तो नहीं इसको गाउ है और चुबेर पेडी गाउं है एक ऐसा गाउं है जहां सभी लोग जमीन के अंदर रहते हैं यहां के लोगों ने अपना घर जमीन के अंदर बनाया हुआ है ऐसा इसलिए क्योंकि इस गाउं में सबसे ज़्यादा ओपल के माइस है और इसलिए इस गाउं को ओपल सिटी ओफ तर वर्ड भी कहा जाता है इस इस अमेजिंग आपको अमेजिंग लगी ना एह बात तो यह थे आज की कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट आई होप आपको आ खब्रच आपको